फिर वो तो देखना पड़ेगा।
सरप्राइज है, यहाँ पे घोड़ी नहीं आएगी।
अच्छा ये सरप्राइज है।
चला ओम चला गया स्कूल, लेकिन ये प्रॉब्लम। सबको गुड मॉर्निंग। हाँ, ओम भाई को उठाना है। ओम भाई को उठाओ शिव। ओम स्कूल जाना है, उठ जाओ, वरना शिव चला जाएगा तुम्हारी जगह। बाल खींच रहा है, मार रहा है। वेकेशन के बाद बहुत ही स्पेशल उठा रहा है ओम तुम्हें। भाई उठ जाओ। आम कहते चलो उठ जाओ उठ जाओ, कल तो छुट्टी है, आज जाना है।
राम राम सीताराम।
शिव को ना मुझे सोना देना था, उठाना नहीं था, लेकिन ये सबसे पहले उठ गया।
यही होता है बच्चों को, इसको सुलाना होता है, बड़े वाले को उठाना होता है।
उसको उठना नहीं है, इसको सोना नहीं है।
उसको उठना नहीं है, इसको सोना नहीं है। ओए यही होता है।
खेलो खेलो, सॉक्स पहना
ये छोटे होते हैं ना तब सोते नहीं है,
<laughs>
बड़े होते हैं ना तो उठते नहीं है।
चाय रेडी करती हूँ, नाश्ता रेडी करती हूँ, ओम को रेडी करती
फिर तू भी बड़ा होकर मत बोलना कि अब सोना है, तब नहीं सोने दूंगा तुझे मैं।
हूँ। टाइट बहुत है भाई, वावड़ो बहुत। आज ठंड बहुत ज़्यादा है, पापा अर्ली उठ जाते हैं। अभी मंदिर में प्रे करके फिर चाय पियेंगे पापा भी। पापा
राम राम सीताराम जय सिया राम।
पापा को डायबिटीज़ है तो पापा शुगर नहीं डालते, सिर्फ चाय पत्ती और दूध ऐड कर देते।
खाली दूध ने और आदू।
हाँ, तो अभी ये मखाने रेडी हो रहे ओम के लिए, दूध रेडी होगा, आरामदे के लिए रेड चाय रेडी है, और मम्मी के पास अभी शिव है। ओके, शिव भी रेडी हो गया है ड्रेस में।
હાલો હાલો આપણે જઈએ।
शिव को लग रहा है कि मम्मी कहीं चले जाने वाले, हम नहीं जाने वाले कहीं। और ये प्रोजेक्ट भी लेके जाने हैं स्कूल में, है ना?
हाँ, और दूसरे प्रोजेक्ट भी लेके इसी ने मेरा शर्ट पहन लिया है।
शिव को भी जाना है। हाँ चलो अभी जा, जैकेट पहन लो, ठीक है? अभी
થેલો લે લે ભાઈ ને દત્ત ઓમ ભાઈ
ओम जा रहा है अभी स्कूल, पहला दिन आफ्टर वेकेशन।
એ તો બાપો લેવા આવે.
शिव भाई ने स्कूल जावानो है और शिव को जरा भी अच्छा नहीं लग रहा है स्कूल जा रहे हैं तो शिव को साथ में जाने का मन है। बाहू रुक जाओ, ओम भाई जा रहा है स्कूल। वस्ता भाई आ गए, आज वाली बहन की छुट्टी है। शिव तो चला, ओम चला गया स्कूल, लेकिन ये प्रॉब्लम है, शिव को जाना था साथ में। Hello hello,
Two thousand years later.
ओ शिव को जल्दी जल्दी निकलना था बाहर कि ओम चला गया है स्कूल, तो ये इसी बात से बहुत ज़्यादा रोना हुआ। अभी वापस मैं बोल रही हूँ तो वापस शिव को रोना आ रहा है, जाना था भाई के साथ स्कूल। थोड़ी सी ठंड ज़्यादा है और हवा भी चल रही, जो रोया बोलते तो बहुत ज़्यादा हवा भी चल रही है। तो और आज वाली भी नहीं है तो अभी सारा काम करती हूँ मैं जल्दी जल्दी। क्या तो अभी के लिए शिव को कर दी है बर्थडे पार्टी, बलून्स दे दिए, तो थोड़ी देर खेले और मैं अपना काम खत्म करूँ। अभी पापा फ्रेश हो जाए तो फिर शिव का ध्यान रखेंगे। शिव ले लो ले लो ले लो, आ रहा है बॉल। या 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 ना ठंड बहुत ज़्यादा है ना, तो पूरा कवर करके रखते हैं दही को, ताकि इसको अच्छी गर्मी मिल जाए और दही बन जाए अच्छे से। तो ये जम गया है बहुत अच्छे से, इसमें भी जम गया है। तो ऐसे दही रेडी हो गया। अभी इसमें से छाछ बनेगी और फिर मक्खन निकालेंगे। और मम्मी यहाँ पे दिया कर रहे हैं और चाय बन रही है साथ में।
રામ રામ સીતારામ, જય સિયારામ. સા પાણી પીવા હોય ને તો આવો મહેમાનને તાજે તાજા કોઈ પણ વહતા સા પાણી પીવા આવે છે.
आज वाली बननी है तो किरण आ गई है हेल्प में। ओ नए जैकेट लेके आए कपिल? हाँ किरण, ठंड लग रही है या गर्मी हो रही है?
ठंड बहुत लग रही है।
<laughs>
ठंडी में काम करने का मन भी नहीं होता, पर क्या करें।
हाँ मम्मी बोल रहे थे कि किरण अभी आई नहीं, मैं बोल रही हूँ आज ठंड बहुत ज्यादा है ना, इसलिए उठा नहीं गया होगा।
हाँ, सुबह सुबह उठने का मन भी नहीं होता।
આ જોઈએ અટાણે
જો તાત્કાલિક સા ચડે ને તો ટાઈટ ઉડે, આવે ને જાય એમ દોર ન પડે.
તો ટાઈટ ઉડે. મોટરસાયકલ ટાઈટ બહુ લાગે, આખું નામ થઈ જાય, પાછા આમ મોડા થાય.
<laughs>
સાઈથી ન થાય હો, હેકીએ તો થઈ જાય સીધા.
હેકાય તો જઈએ વાંથે આવીએ તો હેકાઈ જોઈએ.
पावर आवे तो। कपिल तुम चाय पीते हो? नहीं पीते। अभी मैं आज रात को देख रही थी एक बार अराउंड चार बजे याद आया कि कहीं बेबी तो नहीं आ गया पापा का।
एक बजे तक मैं देख रहा था।
हाँ तो अभी तो नहीं आया बेबी।
अभी शायद दो दिन और लगेंगे। और मुझे अभी ताज़ा ताज़ा सब्जी बनानी है बैंगन की, तो बैंगन लेके आती हूँ खेत से।
बम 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 बम।
शिव कैसे जंपिंग करता है? शिव की ठेकड़ा मारवाना है? ये ना हमारा एक छोटा सा प्लांट है, लेकिन देखो बैंगन कितने सारे आए हुए हैं उसमें। और जो हम भर के बनाते हैं ना बैंगन,
और इसमें कोई भी केमिकल नहीं लगाते हम, ये घर के बैंगन है।
नहीं कभी कभी कोई कोई में
और इसको हम बोलते हैं क्या, हवेजिया, भरेला भरेला रिंगना भी बोलते।
अवेजिया बोलते हैं। हाँ, बहुत छोटे छोटे,
तो विंटर में खाने की सब्जी है ये,
क्योंकि जो मतलब सिटी में जाता है, जो सभी गांव से ही जाता होगा, लेकिन वहाँ पहुँचते पहुँचते फिर वो वेजिटेबल वाले के पास से सेल हो जाए तो उसमें बहुत टाइम लगता है। तो ये ना ताज़े वाले होते हैं, तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और तुरंत ये पक भी जाते हैं, क्योंकि कल इनका के भाई।
फ्रेश नहीं होता।
<laughs> तो अभी मैं और लेके जा रही हूँ, क्योंकि अभी हमारे वर्कर्स आते हैं ना, तो इसके लिए आ, सब्जी जल्दी बना देती है।
वर्कर्स मतलब जो हमारे बिल्डर है, जो कड़िया, जो गौशाला का काम करते हैं।
हाँ, हमारे मसून
और ये ना अलग अलग कलर के अलग अलग छोड़ हैं, इसमें वाइट वाले भी हैं, वो पिंक वाले मतलब पर्पल वाले हैं पहले वाले।
देखो ये अलग है, ये एग प्लांट है, ये एग प्लांट। <laughs> आज हवा बहुत चल रही है,
और यहाँ पे ये लगा है, इस बार क्या हुआ है, शायद टमाटर इतने नहीं आ पाए। देखो वहाँ पे कुछ है जो वही है,
इतने नहीं हुए।
बाकी बैंगन एक दिन खाते हैं, फिर दूसरे दिन दूसरी सब्जी खाते हैं। और सारी सब्जियाँ यहाँ पे लगी हैं
फिर तीसरे दिन वापस बैंगन खाते हैं। <laughs>
क्योंकि विंटर है। अभी कैरेट्स भी हो गए यहाँ पे,
हाँ, गाजर है, शायद मैं निकाल पाऊँ, ऐसे नहीं निकलेगा।
निकलेगा।
हाँ, तो अभी गाजर ये पापा ने थोड़े से अर्ली लगा दिए थे, तो इसको भी ग्रीन चिलीज के साथ जो हम बनाते हैं ड्राई सब्जी, वो बहुत अच्छी बनती है। मेथी है, फिर यहाँ पे एक टाइप के बीन्स है, और ये पालक देखो,
और हमारे यहाँ तो मतलब जो भी खेतों में रहते हैं जो लोग, वो तो सब अपनी सब्जियाँ घर पे लगाते हैं।
हाँ पालक है, गार्लिक है, फिर प्याज लगाई हुई है।
और एक दिन मैंने वीडियो में देखा था, किसी की कमेंट्स थी कि आप ग्रीन ग्रास गायों को खास करके विंटर में कैसे, ये कौन सी वेराइटी है? वेराइटी तो ये झिंझवा है <laughs> और विंटर में भी होता है, ये पूरा साल रहता है।
और मैंने दिखाया था कल, ये यहाँ तक है हमारी पूरी लेंथ ना, यहाँ तक आ रहा है हमारा।
मानसून में शायद थोड़ा सा ढीला पड़ता है ये। हाँ,
अभी ऐसे हो रहा है तो नहीं दिख रहा है।
ये पाँच फीट तक होता है।
हाँ, बहुत लंबा हुआ है,
बीट रूट उस तरह लगाई है, लेकिन शायद इतनी कैरेट्स ने उसको होने नहीं दिए।
इतना नहीं हुआ। हाँ,
और अभी ना ये कैरेट्स गायों को मिलेंगे बहुत जल्दी,
ये हमारे बैंगन इस साइड के ना वो इतने अच्छे नहीं रहे, लेकिन सब्जी के लिए मिल जाते हैं।
क्योंकि हम दवाई नहीं देते। इसमें गोमूत्र दिया था, लेकिन इसको कुछ दिक्कत आई है।
शायद शायद ज़्यादा ठंड लग गई हो इसको।
हम्म तो होगा धीरे धीरे। उस तरफ ओनियन लहसुन सब लगाया है, प्याज लहसुन सारा।
टमाटर है तो वो मिक्स कर दूंगी। और यहाँ साथ में मूली भी है, वो भी आपको दिखा देते हैं। मतलब घर के लिए अभी इस टाइम टमाटर टमाटर नहीं हुए, वरना हम बाहर से नहीं लेते, घर पे ही सब्जी बना लेते हैं।
हाँ
और जब सब्जी नहीं होती ग्रीन वेजिटेबल्स तो कुछ ना कुछ दाल या कठोल जो बोलते हैं वो खा लेते हैं। हाँ ये खेता खरी ना बीट कवड़ियूं थी હોય બહુ નથી બહુ નથી હોય।
अजय ना
ये दो हो गए साथ में है अभी और मूली, लेकिन यहाँ अंदर ढूंढने जाना पड़ेगा
उस तरफ है शायद, ये यहाँ पे भी है,
यहाँ पे।
बहुत है वहाँ पे।
तो फ्रेश फ्रेश करके वेजिटेबल्स और फिर घर की गाय का दूध <laughs> टूट गया मेरे से।
तो अब रहने दो, इतने तो हो जाएंगे।
एक ले लेती हूँ, फिर वो दोपहर को लेने नहीं आना पड़ेगा।
अच्छा,
हाल बो है चाचा खाली बगाना। अभी हम आपको थोड़ा सा गौशाला भी दिखाएंगे। अभी ये बाहर का देखो ऐसे होगा, यहाँ खुली होगी गायें,
और यहाँ से ये जो दीवार दिख रही है ना, ये वॉल, वो आधी गौशाला खुली रहेगी बिल्कुल और आधी पैक रहेगी। तो ये बिल्कुल खुली और नीचे कच्ची है और ऊपर भी खुली है, तो गाय आराम से बैठ सकती है। जो कि बनने के बाद ही हम थोड़े दिन के लिए आपको गौशाला नहीं दिखाएंगे, जब रेडी हो जाएगी उसके बाद दिखाने वाले।
क्योंकि गायों को चंद्रमा की रोशनी और सूरज की रोशनी दोनों मिलने चाहिए उसकी कोंद पे।
हाँ, क्योंकि गाय एक ऐसा जीव है जिसको सूर्य नाली दी है, जिसको कोंद बोलते, तो कोंद से वो सूर्य का प्रकाश लेके फिर अपने दूध में लाती है, वो सूर्य की जो रोशनी होती है वो।
हम देख ले लो। नहीं
इसलिए गाय का दूध बहुत ही शक्तिशाली है खाने में।
मैं एक बार और पालक पे फोकस कर देती हूँ। ये पालक,
यहाँ पे चोरी भी लग गई ना तुमने, मतलब तुमने तो नहीं, पापा ने, लेकिन ये रहे शिव के लिए।
हाँ वो भी सिर्फ सिर्फ खाता है। नीचे भी है दो तीन ज्यादा
ये है यहाँ पे।
लंबी लंबी। यहाँ पे बैंगन मिल जाएंगे शायद। और तो आप लोगों को कैसा लगा हमारा ये सुबह सुबह का वेजिटेबल टूर, ज़रूर बताना कमेंट में। और ये कच्चे वाले अभी यहाँ पे एक टमाटर है, लेकिन ये पत्थर हमें बहुत प्यारा है। <laughs>
मुझे पर्सनली ये बहुत अच्छा लगता है। मतलब ये मशीन कट लिया है हमने, थोड़ा महंगा बोल रहे थे सब लोग, इवन कारा भाई भी बोल रहे थे कि रामदेव बहुत महंगा हो जाएगा, लेकिन ये मेरी गायों का फ्लोर होगा।
और इस ये तो देखो पूरा मतलब
मुझे पर्सनली ये बहुत पसंद है।
बहुत अच्छा है। ये साइड की दीवारों में भी लगा सकती है नहीं?
और आ, नहीं, ये बहुत हेवी हो जाएगा, लेकिन ये फ्लोर इससे बनते, इसमें क्या है, ये ठंडा रहता है, पानी को ऑब्जर्व कर सकता है और गायों को बैठने में ये गर्म नहीं है। जैसे सीमेंट का कुछ बना है ना, वो ये पत्थर है। और ये हमारे पास आदित्याना गांव है, वहाँ से आता है।
और बहुत बार मैं वीडियो में बोला हूँ, बकिंघम पैलेस इंग्लैंड, वहाँ के राजा रानी जो भी थे उन्होंने ये पत्थर यूज़ किया है, इसी जगह का यही पत्थर उनके बकिंघम पैलेस में।
क्योंकि ये बहुत स्ट्रोंग होता है ना।
स्ट्रोंग, और ये एक अलग बनावट का पत्थर है। स्ट्रोंग तो बहुत सारे पत्थर, सभी पत्थर स्ट्रोंग होते हैं अलग अलग अपने हिसाब से, लेकिन जैसे राजस्थान का मार्बल है वैसे ही ये यहाँ का ये पत्थर है। इसकी एक विशेषता है कि ये ठंडा रहता है, तो गर्मी में ये ठंडा हो जाएगा।
हम्म
और आ, मशीन कट अभी तो आ गया है, पहले मशीन कट नहीं हुआ करता था, लेकिन मुझे ये बहुत पसंद है। मैं हम जब भी घर बनाएंगे ना, ये पत्थर का बहुत सारा यूज़ होने वाला है, क्योंकि ये पत्थर पता नहीं मुझे बहुत अच्छा लगता है।
ऐसे ही नेचुरली।
हाँ
और क्या क्या चीज़ें तुमको ऐसे ही नेचुरली बस अच्छी लगती है।
तुम
<laughs> हाँ।
यही बोलवाना था ना? हाँ, तो तुम वो वही बोलने वाला थे।
और मुझे आज चूल्हा बनाना है, आफ्टर उनको चूल्हा बनाना है, तो कुछ हेल्प कर दोगे मेरे?
हम्म अच्छा वो कर दूंगा, चलो वो दिखा देता हूँ तुमको।
मेरे वेजिटेबल्स रहने दो अभी, ठीक है, लेकिन अभी सब्जी बनानी है।
अपना है पूरा इलाका, कोई हाथ नहीं लगाएगा।
मैं मम्मी को बोल के आई हूँ कि मैं वेजिटेबल्स लेके आ रही हूँ,
तो मम्मी को बोल देना कि
आपका बेटा मुझे कहीं और घुमाने लेके गया।
आपका बेटा, हाँ।
<laughs> तो अभी हम हैं हमारी गौशाला के अंदर। यहाँ पे आपको ना वो छोटा, ये मीडियम, ये लार्ज ऐसे दिख रहा होगा, गमान जो हम बोल रहे हैं,
और अगले वीडियो मैंने बोला था कि इसको क्या बोलते हैं बताना, तो बहुत लोगों ने अलग अलग बताए थे। थान थान बोलते, हम गमान बोलते, गमन बोलते हैं कुछ लोग।
क्या बोलते हैं,
तो बेसिकली पशुओं को खाना देने की जगह जहाँ पे एक पर्टिकुलर बनाई जाती है और उसकी हाइट ली जाती है एक लेवल तक, ताकि पशु आराम से खा सके और वो उसके ऊपर चढ़ ना सके, क्योंकि फिर क्या होता है कि वो चढ़ जाते हैं ना तो वो गोबर फैला देते हैं अंदर, उनके पैरों में जो लगा होता है।
हम्म
इसलिए इसकी एक पर्टिकुलर हाइट रखनी पड़ती है। ये देख के तो आपको पता चल ही जाएगा कि यहाँ पे कौन आने वाला है,
घोड़ी बोल दो, ये सरप्राइज है।
वो सरप्राइज है। कौन कहाँ पे जाएगा वो सरप्राइज है।
ओके ओके,
मेरे माइंड में जब से गौशाला नहीं बनी थी तब से है, लेकिन किसको कहाँ रखना फिर वो तो देखना पड़ेगा।
सरप्राइज है, यहाँ पे घोड़ी नहीं आएगी।
अच्छा ये सरप्राइज है, ठीक है फिर तो आ, वो तो ला रखेंगे हम, फिर देखेंगे किस तरह से कौन कहाँ पे एडजस्ट हो रहा है। तो अभी तो ये बन गई है, अभी इसको बाकी है बहुत।
नॉर्मली ये घोड़ी के लिए थोड़ी सी लंबी बनाई है, बाकी ये हाँ हाइट में ये
हाइट बनाई है, लंबी नहीं, लंबी तो लेंथ सबकी बारह बारह फीट ही है, लेकिन इसकी हाइट बढ़ा दी है।
हाँ
अभी और भी गमान आ रही है बाहर, जो थानिया बोलते हैं जिसको।
पकड़ो। हम्म ये उससे मीडियम साइज है और यहाँ पे सबसे छोटी है, छोटे बच्चों के लिए, क्योंकि इजीली खाना खा सके।
हाँ, तो यहाँ पे बच्चों को और बड़े को सबको ध्यान में रख के सबको अपनी अपनी प्रायोरिटी भी मिले, इस तरह से ये बनाई गई है।
हाँ जल्द ही आपको यहाँ से ऐसे खाते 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 ऐसे बच्चे मिलेंगे।
बच्चे मिलेंगे।
और
बंसी होगी एक तो इसमें लीड करेगी वो, क्योंकि आने वाले जो बच्चे हैं वो बंसी से छोटे ही होंगे।
और मेरा एक कंफ्यूजन कंफ्यूजन नहीं, मेरा एक सजेशन था कि इसको थोड़ा सा नीचे कर दे ये, तो खाना डालने में इजी हो। लेकिन फिर वस्ता भाई ने बोला कि मेरे लिए इनफ है ये, मैं आराम से डाल सकता हूँ और बाहर भी कोई एनिमल ना निकल जाए, इसलिए थोड़ा सा इसको ऊपर रखा हुआ है।
हाँ, क्योंकि आ, फिर देखेंगे आगे, अगर ऐसा कुछ है तो ये कभी भी निकाल सकते हैं। इस तरह से हमने रखा है। बाकी ये गमाने ऑलमोस्ट तैयार होने को है, तैयार हो गई है अभी।
पानी का पीछे होगा और ओके इसमें ऑलरेडी लेवल अप भी कर रहे हैं।
फिर इसमें हाँ ये लेवल अप मिट्टी डालेंगे, इसके ऊपर कंक्रीट आएगा, इसके ऊपर प्लास्टर होगा, तो फिर रेडी होता जाएगा धीरे धीरे।
अब मैं जाऊँ
हाँ, बहुत सारी चीज़ें बाकी है लगने को, इसको लगेंगे अभी दस बारह दिन।
तो अभी यहाँ पे ना वस्ता भाई यहाँ से चारा भर के दूसरी साइड लेके जा रहे हैं। अभी जल्द ही वस्ता भाई को यहाँ से भर के यहाँ पे, तो वस्ता भाई का बहुत ज़्यादा डीजल बच जाएगा। <laughs>
इस तरह पूरा काम हो जाएगा अवस्था भाई का, क्योंकि स्टॉक जो हमारा चारे का है वो गोडाउन यहाँ पे है चारा स्टोरेज के लिए, और ये पूरा भरा है अभी आने वाले मानसून तक का।
हाँ यहाँ पे ही होगा सब कुछ, तो एक जगह पे आ जाएगा सब कुछ। हम्म
और ये भी स्टोरेज ही होना है इसके साथ पूरा।
मैं जाऊँ?
नहीं
<laughs> अभी घी भी रखा है मैंने, जो मक्खन था वो गर्म करने के लिए, घी बनाने के लिए, लेकिन उसका अब ना अड़दिया बनाने वाले हैं, जो विंटर स्पेशल गुजराती रेसिपी है, हम खुद ही खा जाएंगे इस बार।
तो किसी को देना नहीं है, हम खुद ही खा जाएंगे। हम लोग ना क्या करते हैं कि कुछ ना कुछ ढूंढते रहते खाना सीजन के हिसाब से, कि कैसे भी करके घी खाया जाए, घी खाया जाए, तो घी खा जाएंगे।
इस बार हमने बनाया नहीं अड़दिया,
ये वाला हम किसी को नहीं दे पाएंगे। बहुत सारे ईमेल्स थे लेकिन इतना स्टॉक नहीं है अभी के लिए, लेकिन स्टॉक होगा तो हम अपडेट करेंगे।
लेकिन जब स्टॉक होगा, ईमेल्स है हमारे पास।
जिनका ऑर्डर वेटिंग है उनको पहले मिलेगा, और बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा घी सबको मिले ऐसी हमारी कोशिश है, लेकिन पॉसिबल नहीं है कि सबको दे पाए।
अभी वर्कर्स भी आ रहे हैं। यहाँ पापा है और कपिल भी है। दड़ो का
तो
तो यहाँ पे मक्खन था वो गर्म हो रहा है, घी बन रहा है और टमाटर और बैंगन की सब्जी बनेगी। आज का जो ये ताज़ा मक्खन है वो भी हो गया रेडी अभी, तो इसको निकाल लेते हैं। तो घी हो गया यहाँ पे रेडी। तो ये ताज़ा ताज़ा मक्खन हमारा फोकस हो जाए। और जो गाय का मक्खन होता है ना वो ऑलवेज थोड़ा सा येलोइश कलर का होता है, पूरा प्योर वाइट गीर गाय का तो मक्खन कभी नहीं होता। डिफरेंस हो सकता है, किसी का ज़्यादा येलो होता है, किसी का कम होता है। प्रेगनेंसी का जब बेबी आता है उस टाइम पे ज़्यादा येलो होता है, फिर जो उसका नेचुरल कलर होता है वो आ जाता है, लेकिन प्योर वाइट नहीं होता। वो थोड़ा सा आपको कलर डिफरेंस शायद फ़ोन में भी पता चल जाएगा। ऑफ वाइट, क्रीम या येलोइश होता है। तो घी हो गया हमारा रेडी यहाँ पे।
तो ये रेड चिली पेस्ट है ना, मैंने पहले भी बताया, गार्लिक उसका पेस्ट, उसमें रेड चिली पाउडर ऐड करके फिर सारी सब्जियों में ऐड करते हैं। तो अगर ग्रीन चिली नहीं है अलग से, चिली पाउडर भी नहीं डालना है, गार्लिक का अच्छा टेस्ट भी आ जाता है। तो ये हम ऑलवेज बना के रखते हैं, पंद्रह बीस दिन तक ये चलता है, फिर वापस बनाते हैं। अभी तो चार पाँच दिन में फिनिश हो जाता है इतना सारा भी, क्योंकि बहुत लोग होते हैं तो ज़्यादा सब्ज़ी बनती है, तो ज़्यादा चटनी की ज़रूरत होती है। सारे मसाले ऐड कर दिए इसको, ये ऑयल में कुक हो जाए फिर पानी ऐड कर दूँगी, सब्जी हो जाएगी रेडी। सब्ज़ी बन रही है और साथ साथ में हम यहाँ पे तिल की चिक्की बनाते हैं, जो मकर संक्रांति स्पेशल बनाते हैं, हम आज बना रहे। तो इसमें गुड़ और थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है। तो अभी इसमें मैं तिल ऐड कर दूँगी, थोड़ा सा ये रेडी हो जाए तो। तो गुड़ ऐड, तिल ऐड कर दिया मैंने गुड़ में। अभी जल्दी जल्दी इसको मैं निकाल लेती हूँ। ये थोड़ा ठंडा हो जाए ना, फिर इसमें मैं इसके पीसेस बना दूंगी। शिव को देखिए, शिव क्या कर रहा है। अभी शिव को सो जाना है। देखो शिव क्या कर रहे हो, <laughs> मजा आ रहा है इसे, मजा आ रहा है इसे, लगेगा। तो ये तिल की चिक्की तो रेडी हो गई और पूरी अभी जम गई है। अभी इसको ना, ये तो मैंने निकाला है, लेकिन खाने में भी इसमें मजबूत दांत की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि थोड़ी सी हार्ड हो गई है ऐसा मुझे लग रहा है।